अगर कोई भी कंप्यूटर का एग्जाम हो जहां पे Ms word से, एमएस ऑफिस से अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो ये चैनल जिसका नाम है KTL Computer आप लोग के लिए। तो चलिए प्यारे बच्चे, आज हम Ms word के पांच टॉप ऐसे क्वेश्चन देखने वाले हैं जो हर एग्जाम में पूछा जाता है, पूछा गया है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए पहला क्वेश्चन कह रहा है प्यारे बच्चे, what is MS word. देखिए सर ये क्वेश्चन दिया, Ms word क्या है सर। अब ऑप्शन देखिए, पहला ऑप्शन बोला है a spreadsheet, an operating system, a word processing software, none of the. ध्यान दीजिएगा प्यारे बच्चे, तो Ms word क्या है ध्यान दीजिएगा सर, हम सी नंबर के लिए जाएंगे, a word processing software sir. Word processing software का मतलब होता है जितना भी डॉक्यूमेंट का काम होता है, जितना भी डॉक्यूमेंट कागज पत्र का जितना भी काम होता है, ध्यान लिखा पढ़ी का जितना भी काम होता है, आप किससे कर सकते हैं, Ms word से कर सकते हैं। जैसे मार्कशीट बनाना, नोटबुक का पेज बनाना, रिज्यूम बनाना, बायोडाटा बनाना, बहुत सारा काम यानी कागज पत्र का काम आप किससे कर सकते हैं, Ms word का से कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, when you create the first document file in Word, what will be the default file name. ध्यान से समझिएगा प्यारे बच्चे, मान लीजिए सर आपने Ms word को खोला, Ms word को जैसे ही आपने ओपन किया तो जो ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए आप कुछ लिख रहे हो, लिख कर सेव कीजिएगा तो फाइल का नाम कुछ दीजिएगा, लेकिन मान लीजिए आपने Ms word खोला और उस वक्त का जो फाइल का जो नाम होता है वो वो यहाँ एग्जाम में पूछा जा रहा है। तो चार ऑप्शन दिया है, page one, document one, Microsoft one और वर्ड वन। तो ध्यान दीजिएगा हम बी नंबर हमारा is the correct answer, B is the correct answer. क्योंकि सर आप देख लीजिएगा सर, जब आप Ms word को जो आप ओपन करते हैं तो इसका जो डिफॉल्ट फाइल नेम होता है वो क्या होता है, डॉक्यूमेंट वन, ध्यान दीजिएगा। और नोटपैड का क्या होता है आप कमेंट करके बताएंगे। चलिए सर, ये ये दो क्वेश्चन हो गया, मैं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूं। प्यारे बच्चे ध्यान से समझिएगा, एक ही क्वेश्चन मैं उठाऊंगा जो हर एग्जाम में पूछा गया, जो आप लोग के लिए बहुत ही जरूरी है। देखिए सर क्वेश्चन नंबर तीन की हम बात करते हैं, ध्यान से समझिए। क्वेश्चन नंबर थ्री की हम बात करते हैं प्यारे बच्चे, what is the what is the हाँ क्वेश्चन एक मिनट कीजिए, हाँ what is the shortcut key, what is the shortcut key, ध्यान से समझिएगा प्यारे बच्चे, shortcut key, what is the shortcut key is used is used to to ध्यान दीजिएगा, switch switch one word one word document one word document document to another word document. देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है प्यारे बच्चे, अभी मैं समझा रहा हूं, बस आप वीडियो को सर शेयर करते जाइए, लाइक करते जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए। देखिए सर क्वेश्चन दिया, what is the shortcut use to switch one word document to another word document. इसका मतलब क्या हुआ, ध्यान से समझिएगा प्यारे बच्चे। मान लीजिए आपने Ms word को खोला, ओपन किया, ध्यान दीजिएगा एक फाइल पे हम काम कर रहे हैं, आपका बॉस बोला कि भाई दूसरी वाली फाइल भी निकाल लो जल्दी से फटाफट, तो आपने सर क्या किया, पहला फाइल पहले से आप Ms word के खोल रखे थे, फिर आपने कौन सा दूसरी फाइल Ms word का ही खोल लिया। तो अब क्वेश्चन कह रहा है कि आपके पास दो, ध्यान दीजिएगा, दो फाइल Ms word का खुला हुआ, ध्यान से समझिएगा, और किसी पे भी जंप करना है, स्विच करना है, पहले वाले पहले वाले फाइल पर जाना है या दूस, दूसरे वाले फाइल पर जाना है, पहले वाले डॉक्यूमेंट पे जाना है, दूसरे वाले डॉक्यूमेंट में जाना है, तो उसका शॉर्टकट की क्या होगा प्यारे बच्चे, ध्यान दीजिएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चे कंट्रोल प्यारे बच्चे प्लस शिफ्ट प्लस F6। ध्यान दीजिएगा प्यारे बच्चे, मैं ये कभी वीडियो करके भी दिखा दूंगा लाइव, चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो जब हमें एक डॉक्यूमेंट से दूसरे डॉक्यूमेंट में जाना होता है तो उसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल शिफ्ट F6। ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन प्यारे बच्चे ध्यान से देखिए, यहाँ पे कह रहा है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। कह रहा है प्यारे बच्चे what is the shortcut key, एकदम आराम से लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है। What is the shortcut key, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे शॉर्ट शॉर्टकट दे दीजिएगा प्यारे बच्चे ध्यान से। What is the shortcut key, what is the shortcut key is used is used to, ध्यान से समझिएगा प्यारे बच्चे, insert a bullet, insert a bullet, ध्यान से समझिएगा, what is the shortcut key is used to insert a bullet, ध्यान दीजिएगा, bullet point, bullet point quickly. अब देखिए सर ध्यान से समझिएगा क्वेश्चन क्या कह रहा है। मान के चलिए देखिए बुलेट पॉइंट का मतलब ये होता है, देखिए सर ये जैसे यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, अगर Ms word के डॉक्यूमेंट में फाइल में, अगर Ms word के डॉक्यूमेंट में अगर आप काम कर रहे हैं तो इस तरह का बुलेट अगर आप इंसर्ट करना चाहते हैं तो उसका शॉर्टकट की क्या होता है प्यारे बच्चे, तो उसका शॉर्टकट की होगा प्यारे बच्चे, ध्यान दीजिएगा, कंट्रोल शिफ्ट एल। प्यारे बच्चे आप नोटपैड, आप अपने कॉपी में नोटबुक के जो पेज है उसमें आप लिख सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसका जो होगा शॉर्टकट की control shift L, control shift L. ध्यान दीजिएगा, बहुत सारे बच्चे एग्जाम में ऑप्शन गलत टिक कर देते हैं, वो सोचते हैं बुलेट बोल रहा है ना, अच्छा एल के जगह क्या दिया रहता है बी, तो बच्चे बी मार देते हैं, ये गलत होता है सर, ध्यान से समझिएगा। अगर हमें इस तरह का बुलेट पॉइंट अगर हमें Ms word में लाना है तो इसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल शिफ्ट एल। ठीक है प्यारे बच्चे, अगले क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, चलिए प्यारे बच्चे अगला क्वेश्चन की तरफ तरफ मैं चलता हूं। ध्यान दीजिएगा, हर वीडियो में मैं पांच डेली लेके आऊंगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो हर कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा प्यारे बच्चे ध्यान से समझिएगा, ध्यान दीजिएगा, विच कंपनी, विच कंपनी, ध्यान से समझिएगा, विच कंपनी डेवलप, ध्यान से समझिएगा, डेवलप्ड, ध्यान दीजिएगा, which company develop my MS Office, MS Office, MS Office 2000। ध्यान दीजिएगा सर, कौन सी कंपनी है जो एमएस ऑफिस 2000 को सर क्या किया, डेवलप किया है, विकसित किया है, बनाया है? तो इसका आंसर होगा प्यारे बच्चे, ध्यान दीजिएगा, माइक्रोसॉफ्ट। क्या होगा बाबू? माइक्रोसॉफ्ट होगा प्यारे बच्चे। फटाफट ध्यान दीजिएगा और आ ध्यान, ध्यान समझिए प्यारे बच्चे, आपको मेहनत करना है सर। मैं हर एक टॉपिक को डिस्कस करूंगा आपके सामने, चिंता करने की जरूरत नहीं है सर। तो फटाफट समराइज कर लेते हैं। आज हमने पांच क्वेश्चन देखा, ध्यान दीजिएगा। पहला क्वेश्चन था कि Ms word क्या है, तो एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर। दूसरा क्वेश्चन था, ध्यान दीजिएगा प्यारे बच्चे, कि मान लीजिए जब हमें एक, ध्यान समझिएगा, एक डॉक्यूमेंट से दूसरे डॉक्यूमेंट में जाना है, एक फाइल से दूसरे फाइल में जाना है, तो उसका शॉर्टकट की क्या होगा, कंट्रोल शिफ्ट एफ सिक्स। तीसरा क्वेश्चन था कि अगर हमें अगर हमें प्यारे बच्चे, अगर हमें Ms word में बुलेट पॉइंट को इंसर्ट करवाना है तो उसका शॉर्टकट की क्या होता है, तो कंट्रोल शिफ्ट एल होता है। पांचवा क्वेश्चन है प्यारे बच्चे कि एमएस ऑफिस 2000 को किसने बनाया था, तो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया था। तो ठीक है प्यारे बच्चे, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।